हेलो एवरीवन, जनरली हमारी आंखों के अंदर सेबेशियस ग्लैंड या ऑयल ग्लैंड्स होती हैं जो कि हमारी आईज़ को लुब्रिकेट रखने का या आईज़ में चिकनाहट पैदा करने का काम करती हैं। जब ये ऑयल ग्लैंड या जो सेबेशियस ग्लैंड है वो किसी वजह से ब्लॉक हो जाती हैं, या तो आप कोई मेकअप वगैरह यूज़ करते हैं या फिर आंखों को आप ज़्यादा ज़ोर से रब करते हैं, जिसके कारण इनके जो सेबेशियस ग्लैंड या ऑयल ग्लैंड के जो पोर्स हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं किसी वजह से, तो उनसे निकलने वाला जो ऑयल है वो ब्लॉक होने के कारण वहाँ पर जमा होने लगता है, जिसके कारण उस पर्टिकुलर जगह पर रेडनेस होती है, इन्फ्लेमेशन होता है, वहाँ पर सूजन होती है या हार्ड लंप लाइक जो है नोड्यूल लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है, जिसे हम stye कहते हैं या जिसे हम बिलोनी के नाम से भी जानते हैं, हिंदी में जिसे बिलोनी कहते हैं। Hello everyone, myself doctor Lakshmi Sharma. स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel में। दोस्तों आज हम बात करेंगे stye क्या होता है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, साथ ही अगर आपको स्टाइज है तो आप इसे होम्योपैथिक मेडिसिन के द्वारा कंप्लीट क्योर कैसे कर सकते हैं, या आपको stye या बिलोनी होने की जो समस्या है अगर बार बार रिकर होती है, कुछ दिन में आपका ठीक हो जाता है फिर वही समस्या आपको बार बार अगर हो रही है, तो मैं आज आपको ऐसी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगी जिनसे आपकी जो समस्या है वो पूरी तरह से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और अगर आपको एक्यूट इन्फेक्शन भी है तो आप अपने लक्षणों के आधार पर इन मेडिसिन का इस्तेमाल करके इस कंडीशन को कंप्लीट क्योर कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में डिटेल्स में। इसके पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या वीडियो को अगर पहली बार देख रहे हैं तो बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। अब जानते हैं दोस्तों स्टाइज जिसे हम बिलोनी या गोहेरी कहते हैं, इसके होने के पीछे क्या क्या कारण हो सकते हैं। सबसे पहला तो अगर आपकी स्किन में काफ़ी ज़्यादा ड्राइनेस रहती है तो आपको आईज़ में अगर ड्राइनेस बहुत रहती तो भी आपको ये इन्फेक्शन हो सकता है। दूसरा, अगर आप आई मेकअप वगैरह करते हैं और रात में उसको सही तरीके से अगर क्लीन नहीं करते हैं, जिसके कारण आपकी ऑयल ग्लैंड ब्लॉक होने के कारण ये प्रॉब्लम आपको आ सकती है। तीसरा कारण होता है कि अगर आप एक्सपायरी डेट का अगर काजल वगैरह या आप आईलाइनर इस्तेमाल करते हैं तो जिसके कारण भी आपको इन्फेक्शंस हो सकते हैं। इसका अदर कॉज होता है कि आपको कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण भी हो सकता है, या किसी अनदर पर्सन के जो अगर आप कुछ जो है आईलाइनर्स वगैरह या मेकअप किट्स वगैरह यूज़ करते हैं तो भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा इसका अगर आप डायबिटिक हैं तो भी ग्लैंडुलर इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और भी इसके कारण होते हैं कि आपका हाई लिपिड प्रोफाइल है, यानी आपकी बॉडी में अगर कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ा हुआ है तो भी आपको स्टाइज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा अगर आपको डर्मेटाइटिस की प्रॉब्लम है या फिर आपको स्किन स्किन में अगर एक्ने रोजेशिया यानी पिंपल्स की प्रॉब्लम है तब भी आपको ये इन्फेक्शन होने की समस्या हो सकती है, क्योंकि इसमें ऑयल ग्लैंड बहुत ज़्यादा एक्टिव होती है। इसके अलावा अगर आपको डेंड्रफ है, सीबोरिक डर्मेटाइटिस कहते हैं, जिसमें डेंड्रफ जो है वो जिस भी पार्ट पे गिरता है वहाँ पे इन्फेक्शन या पिंपल लाइक जो ग्रोथ है वो प्रोड्यूस करता है, तो इसके कारण भी आपको ये समस्या हो सकती है। तो ये इसके पीछे ये सभी कॉजेस होते हैं। अब इसके मैनेजमेंट की बात करते हैं कि अगर आप कोई मेकअप किट वगैरह यूज़ करते हैं तो अगर इस कंडीशन में आप यूज़ ना करें, क्योंकि इससे आपका इन्फेक्शन और ज़्यादा बढ़ सकता है। अगर आपने कोई किट यूज़ भी अगर कर लिया है तो उसको डिस्कार्ड कर दें, क्योंकि अगर आप उसको दोबारा भी यूज़ करते हैं तो आपको फिर से इन्फेक्शन के चांसेस हो सकते हैं। इसके अलावा और अदर जो पॉजिटिव फैक्टर है, हाइजीन आप मेंटेन करें, हैंड वॉश करके आईज़ को टच करें, और अगर आप कोई भी सामान वगैरह यूज़ करते हैं, जैसे अपना टॉवेल है या पिलो वगैरह है, तो उसको आइसोलेट रखें और उसको मतलब दूसरों के साथ शेयर ना करें। इस तरह से आप इसको मैनेज कर सकते हैं। और अगर आपको बहुत ज़्यादा दर्द होता है तो आप बॉम एप्लीकेशन यानी बॉम जैसे कि कुछ गर्म या तो थोड़े गुनगुने पानी से आप आई वॉश कर सकते हैं, या आप गर्म कपड़े की मदद से सिकाई वगैरह कर सकते हैं। तो वार्म एप्लीकेशन से भी ये समस्या काफ़ी हद तक कम हो जाती है। अब जानते हैं दोस्तों इसके लक्षणों के बारे में कि अगर ये प्रॉब्लम आपको होती है तो किस तरह के सिम्टम आपको देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहले तो आपको आंखों में ग्रेटी सेंसेशन होगा, यानी लाइक सेंसेशन आपको फील होगा आंखों में, और दर्द रहेगा, इन्फ्लेमेशन रहेगा, वहाँ पे स्वेलिंग रहेगी, आईज़ में आपको टेयरिंग होती रहेगी, आंसू आते रहेंगे, और सुबह सुबह जब आपका बहुत ज़्यादा जो आईज़ का जो क्रस्ट है वो जमा हो जाने से आपको आई ओपनिंग में भी प्रॉब्लम हो सकती है। इवन अगर आपको बहुत ज़्यादा 2 या 3 स्टाइज हैं तो ये कंडीशन आपकी ज़्यादा सीरियस या पेनफुल भी हो सकती है। तो इस तरह से इसके लक्षण आपको देखने को मिलेंगे। अब जानते हैं दोस्तों इसके होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में। अगर आपको stye या बिलोनी की प्रॉब्लम हो गई है तो आप किस तरह से इसकी जो दवाइयाँ हैं वो अपने लक्षणों के आधार पर इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले इसके लिए जो मेडिसिन है वो है यूफ्रेशिया। यूफ्रेशिया होम्योपैथिक मेडिसिन काफ़ी यूज़फुल होती है। यह आपकी सारी आइज़ कंप्लीट के लिए, स्पेशली आइज़ में अगर इन्फेक्शन या इन्फ्लामेशन है उसको कम करती है। साथ ही अगर आपको इस तरह की जो टेंडेंसी होती है, स्टाइज अगर हो रहा है आपको, और स्टाइज में स्पेशली आपको बहुत ज़्यादा आपकी आंखों में जलन होती है, आपको बहुत प्रॉब्लम हो रही है आंखें खोलने में, इस तरह की तकलीफ़ अगर हो रही है, स्वेलिंग बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर रेडनेस है, ईचिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आप यूफ्रेशिया को 200 पावर में सुबह शाम 2-2 बूंद डायरेक्ट टंग पर 7 दिन इस्तेमाल करें। आप देखेंगे कि आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से क्योर हो जाएगी।
दूसरी जो होम्योपैथिक मेडिसिन है वो है स्टेफिसिग्रिया 200 पावर में। ये मेडिसिन अगर आपको बार बार स्टाइज होते रहते हैं, यानी बार बार आपको बिलोनी होने की समस्या होती है, एक बार ठीक हो जाता है फिर आपको 1-2 महीने बाद फिर होता है, तो इस तरह के लक्षणों को पूरी तरह से ख़त्म करने के लिए आप यूफ्रेशिया को 7 डेज 200 पावर में एक बार डायरेक्ट टंग पर दो बूंद आप डायरेक्ट टंग पर इस्तेमाल करें। आप देखेंगे कि इससे आपकी बार बार बिलोनी या स्टाइज होने की समस्या पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। तीसरी जो मेडिसिन है दोस्तों वो है pulsatilla निग्रिकेंस। pulsatilla को आप 30 पावर में यूज़ करें। ये मेडिसिन काफ़ी यूज़फुल होती है जब आपकी आंखों में जो डिस्चार्ज है वो येलो कलर का अगर आ रहा है, पस फॉर्मेशन है उसमें येलो डिस्चार्ज अगर आ रहा है, साथ ही काफ़ी ज़्यादा इचिंग होती है, रेडनेस होती है, वहाँ पे जलन प्रेजेंट रहती है, तो आप यूफ्रेशिया को 30 पावर में सुबह शाम दिन में 2 बार 2-2 बूंद जीभ पर इस्तेमाल करें। 7 डेज आपको प्रयोग करना है। चौथी जो मेडिसिन है वो है silicea. अगर आपको स्टाइज जब प्रोड्यूस होता है यानी जब बनता है तभी से आपको काफ़ी ज़्यादा पस फॉर्मेशन की टेंडेंसी होती है उसमें, और पस के कारण जो है काफ़ी ज़्यादा आपको दर्द बना रहता है, तो ये इस पस को एब्जॉर्ब करने का काम करती है। और ऐसी कंडीशन में अगर आपको पस अगर बन जाता है तो उस कंडीशन को पूरी तरह से क्योर करने में हेल्पफुल होती है और दर्द को भी ये कम करती है। पांचवी जो इसके लिए जो मेडिसिन है दोस्तों वो है conium मैक्यूलेटम। अगर आपको स्टाइज हो रहा है और वो उसमें काफ़ी ज़्यादा हार्डनेस है, यानी थोड़ा अगर पस उसमें निकल जाता है फिर भी उसमें कुछ मवाद पड़ा रहता है जो काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है, नोड्यूल गठान जैसा अगर आपको महसूस होता रहता है, वो ठीक अगर नहीं हो रहा है, तो इस तरह की टेंडेंसी को गठान जैसी जो आपके जो बिलोनी होती है उसको क्योर करने के लिए conium मैक्यूलेटम काफ़ी हेल्पफुल होती है। इसको आप 200 पावर में 7 डेज दिन में एक बार 2 बूंद डायरेक्ट टंग पर इस्तेमाल करें। आप देखेंगे कि आपकी जो स्टाइज है वो धीरे धीरे सॉफ्ट हो जाएगी और इससे पस भी एब्जॉर्ब हो जाएगा। इस तरह से आप conium mac का हार्डनेस के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये सभी मेडिसिन है दोस्तों, इनको आप अपने लक्षणों के आधार पर इस्तेमाल करें। आप देखेंगे कि 7 डेज़ में ही आपकी जो प्रॉब्लम है वो कंप्लीट क्योर हो जाएगी और दोबारा आपको स्टाइज की समस्या नहीं होगी। मुझे उम्मीद है दोस्तों आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर आप मेरे चैनल या वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.